सुस्वागतम बच्चों, आज हम लोग हिंदी विषय के बारे में पढ़ेंगे। पाठ नंबर नौ, रंग, कलर्स, ये हमारे पाठ का नाम है बच्चों। आज हम रंगों के विषय में जानकारी हासिल करेंगे, ठीक है। आइए, पहला है काला कलर, ब्लैक कलर, ठीक है। ब्लैक कलर इंग्लिश में कहते हैं बच्चों और काला हिंदी में कहते हैं, ठीक है। मुख्य रूप से हमें यहाँ पे रंगों की जानकारी हासिल करनी है। तो काला कलर के रूप में देखिए हमने यहाँ कौवे का फोटो लिया है। कौवे के चित्र को यहाँ पे आप देख सकते हो, ये काला रंग का है, ठीक है बच्चों। तो काले का जब भी हम जिक्र करते हैं तो कौवे का चित्र हमारे मन मस्तिष्क पर उपस्थित हो जाता है बच्चों। और कौवे के संबंध में एक बात और भी कही जाती है कि कागा का को लेत है, कोयल का को देत, तुलसी मीठे बचन से जग अपनो करी लेत। हिंदी विषय में अनेक कहानी कहावतों के द्वारा भी अध्ययन किया जाता है बच्चों, जिससे हमें ये चीज़ें भूले ना, ठीक है। तो कौवा और कोयल के संबंध में कहा जाता है कि दोनों का कलर तो एक है, लेकिन बोली में बहुत अंतर है। कोयल की बोली मीठी और कौवे की बोली कर्कश होती है बच्चों। यही कारण है कि कोयल को सभी पसंद करते हैं और कौवे को बहुत कम लोग पसंद करते हैं बच्चों, ठीक है। तो हमने यहाँ पे जानकारी हासिल की काला और ब्लैक कलर के बारे में। आइए अब हम लोग नीला कलर के बारे में जानते हैं। नीला को इंग्लिश में ब्लू कलर कहते हैं। नीला को हम प्रतीक के रूप में आकाश को लेते हैं बच्चों। जब भी हम नीले की बात करते हैं तो आकाश का चित्र हमारे मन मस्तिष्क पर उपस्थित हो जाता है। तो हमने नीला के लिए आकाश को लिया है बच्चों, ठीक है। आकाश में रेनबो भी होती है तो हम उसे भी आसानी से देखते हैं। आगे की स्लाइड में हम लोग वो भी देखेंगे बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पे नीला और ब्लू कलर जो आकाश का कलर माना जाता है बच्चों, ठीक है। आइए अब हम पीला कलर को देखते हैं। पीला हिंदी में कहते हैं बच्चों और इंग्लिश में येलो कलर कहते हैं, ठीक है। पीला कलर के रूप में हमने यहाँ सूर्यमुखी का फूल लिया है बच्चों। सूर्यमुखी दो शब्दों से बना हुआ शब्द है बच्चों। यह सूरज के मुख के तरफ फूलने वाला फूल माना जाता है बच्चों, ठीक है। आप इसको आसानी से देखे भी होंगे और जानते भी हैं। पीला कलर को सूर्यमुखी का प्रतीक माना जाता है बच्चों, ठीक है। आइए अब हम लोग देख लेते हैं कि लाल कलर यानी रेड कलर, इंग्लिश में रेड कहते हैं और हिंदी में लाल कहते हैं बच्चों। लाल कलर का जिक्र जब भी आता है तो हम लोग लाल चीज़ों का अध्ययन करते हैं। वो हमने यहाँ पे प्रतीक के रूप में टमाटर लिया है। देखिए टमाटर, लाल रेड के लिए टमाटर को लिया गया है बच्चों, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग कि हमने क्या-क्या पढ़ा। काला ब्लैक कौवे का चित्र लिया, नीला ब्लू आकाश का चित्र लिया बच्चों, ठीक है। काला को ब्लैक कहते हैं और नीला को ब्लू कहते हैं। आइए अब हम लोग देख लेते हैं, पीला को येलो कहते हैं और लाल को रेड कहते हैं बच्चों। सूर्यमुखी का फूल और टमाटर का यहाँ पे चित्र लिया गया है। लाल के रूप में टमाटर और पीला के रूप में सूरजमुखी का चित्र उपस्थित है, जो आप आसानी से इनको देख सकते हो बच्चों। आइए अब हम लोग देखते हैं कि हमने आज क्या-क्या अध्ययन किया, क्या-क्या पढ़ा। रंग कलर्स, जिनको इंग्लिश में कलर्स कहते हैं और हिंदी में रंग कहते हैं, यानी रंगों के नाम की जानकारी, ठीक है बच्चों। काला कलर को ब्लैक, नीला कलर को ब्लू और लाल कलर को रेड, पीला कलर को येलो। बच्चों, हमारे लेसन का मुख्य उद्देश्य यही है कि बच्चों को रंगों की जानकारी दी जाए कि रंग कहाँ-कहाँ पाए जाते हैं और कैसे होते हैं और उनको हिंदी और इंग्लिश में क्या कहते हैं बच्चों, ठीक है। आइए हम लोग देख लेते हैं कि रेनबो का चित्र। रेनबो आकाश में पाया जाता है। रेनबो में बहुत सारे कलर्स होते हैं, यानी सात कलर्स होते हैं। इंद्रधनुषी भी माना जाता है इनको, इंद्रधनुष का कलर माना जाता है। रेनबो तो इंग्लिश में कहते हैं और हिंदी में इनको इंद्रधनुष कहते हैं बच्चों, ठीक है। इंद्रधनुषी कलर जब भी आएगा तो वो रेनबो का कलर आता है। तो हमने यहाँ पे चार रंगों के बारे में पढ़े। आगे की वीडियो में हम बाकी के कलर्स को देखेंगे बच्चों। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ में आ गई होगी। आप अपने नोटबुक में इन कलर्स के नाम को बार-बार पढ़िए, इनको दोहराइए, ठीक है बच्चों। और बार-बार जब आप अभ्यास करेंगे तो ये कलर्स के नाम आपको आसानी से समझ में आ जाएगा बच्चों, ठीक है। आइए, धन्यवाद बच्चों।